हेलो गाइस, आप देख रहे हो Cricket with vishal। आज हम बात करते हैं cricket trials के बारे में कि आपको कौन से cricket trial देने चाहिए, प्राइवेट लेवल के cricket trial देने चाहिए या बीसीसीआई के जो बैनर के नीचे ट्रायल होते हैं वो देने चाहिए। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कौन से ट्रायल आपके लिए बेस्ट रहेंगे। बहुत मेरे भाइयों का क्वेश्चन आता है, वो लीग बताते हैं कि ये वाली लीग चल रही है, वो वाली लीग चल रही है, वो ट्रायल भैया देने चाहिए या नहीं देने चाहिए, कैसी लीग रहेगी हमारे लिए वो। तो मैं आज आपको पूरा क्लियर कर दूंगा और बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है जो मेरे भाई cricket trial देने जा रहे हैं या देने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see.
सबसे पहले बात करेंगे BCCI trial के बारे में, उसके बाद बात करेंगे Private Trials के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, बीसीसीआई ट्रायल साल में एक बार लेती है, हर एज ग्रुप में ट्रायल होता है, 14, 16, 19, 23 और ओपन सब कैटेगरी में ट्रायल लेती है। साल में एक ही बार ट्रायल लेती है, उसके बाद हर स्टेट की टीम बन जाती है। टीम बनने के बाद वो खेलते हैं, जैसे कि आपको पता है जो स्टेट लेवल के अपना टूर्नामेंट होते हैं बीसीसीआई जो कराती है। और गाइज इंपॉर्टेंट क्यों है बीसीसीआई वाले ट्रायल्स देना, क्योंकि उन्हीं से ही सब टीम बनती है। हमारी डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, हमारी रणजी टीम उनसे ही बनती है, क्योंकि पूरा फ्यूचर उसी में है जो बीसीसीआई के बैनर के नीचे आप ट्रायल दोगे, उसमें ही सब फ्यूचर है। वो देना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आप कभी भी मिस मत करो। उसको मिस कर दोगे तो आपका एक साल बर्बाद हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आप कभी भी मिस मत करो। बहुत इंपॉर्टेंट ट्रायल है जो साल में एक बार होंगे, हर डिस्ट्रिक्ट में होते हैं, हर स्टेट में होते हैं। बीसीआई ने इत-, बीसीसीआई ने इतना अच्छा कर दिया, अब हर स्टेट का एफिलिएशन है, वो कोई भी आप किसी भी स्टेट में हो आप बीसीसीआई के ट्रायल दे सकते हो। अब बात करते हैं Private Trials के बारे में। गाइज बहुत ज़्यादा Private Trials होते हैं इंडिया में, आपने सुना भी होगा, वो लीग हो रही है, वो लीग हो रही है, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा। बहुत सारी लीग इंडिया में होती है, हर स्टेट में होती है। कोई 5000 लेता है, कोई थ्री थाउजेंड लेता है, कोई स्पॉन्सरशिप देता है कि स्पॉन्सरशिप मिलेगी अगर आपने टॉप 20 हो, अगर आप टॉप 10 हो। तो गाइज मैं आपको बता दूं, आप अभी 6 मंथ से खेल रहे हो, आपको भी 6 मंथ हुए, आप क्या ट्रायल दोगे वहाँ पे? आप पहले अपने गेम पे मेहनत करो, और जो आप पैसा ट्रायल्स में दे रहे हो, 3000 4000 दे रहे हो, वो आप अपने बैट अच्छा लो, अपनी किट बैग अच्छा लो, अपने Spikes लो, उन पर खर्च करो। पहले आपको गेम अपना अच्छा करना है, ये नहीं कि आप ट्रायल्स में पैसे जाके दे रहे हो। पहले आपको अपने गेम को ऊपर लगाना है, पहले गेम ऊपर लगेगा जब जाके आप अच्छा खेलोगे, ट्रायल्स में अच्छा कर सकते हो। क्योंकि जो ट्रायल्स मेन ट्रायल होते हैं हमारे बीसीसीआई के ट्रायल होते हैं, ये लीग आप ट्रायल देने चाहिए अगर आपका बजट बन रहा है। ये नहीं कि आपका बजट भी नहीं है, आपका गेम भी इतना अच्छा नहीं है और जाके आप ट्रायल दे रहे हो, तो उसका कुछ फ़ायदा नहीं होगा। पहले आप एक दो साल अपने गेम पे मेहनत करो, उसके बाद सोचो आप ट्रायल देने का। आप अकेडमी जाते नहीं हो, घर हो आप, और घर रहते रहते आप सोचते हो कि मैं जाके ट्रायल क्लियर कर दूंगा। गाइस ऐसा नहीं होगा। वो होते ही हैं नए लड़कों के लिए जो अभी अभी क्रिकेट स्टार्ट करते हैं। तो आपको उन नए लड़कों में नहीं आना। आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो आपको मैं बता रहा हूँ, आप पहले अपना गेम इंप्रूव करो। एक दो साल आप अकेडमी में डेली कंटिन्यू जाओ और मेहनत करो, वहाँ पे कोचिज से बात करो, वो सब आपको बता देंगे।
प्राइ-, Private Trials देना मैं बुरी बात नहीं बोल रहा हूँ, आपका अच्छा एक्सपीरियंस होगा अगर आप दोगे, पर तीन चार हज़ार आपके लिए बहुत है अगर आप बिगनर हो, अभी क्रिकेट स्टार्ट कर रहे हो। अगर आपको टाइम हो गया, दो तीन साल आपको खेलते हुए हो गए, आपको लग रहा है कि मैं फाइनल ट्रायल तक पहुँच सकता हूँ या कुछ, अ, वे-, अ, विनिंग प्राइस जो होगा वो ले सकता हूँ, तो आप दे सकते हो। पर आप अगर अभी बिगनर हो तो आप प्लीज़ अवॉइड करो Private Trials. BCCI के ट्रायल दो, जो तीन सौ चार सौ मिनिमम फॉर्म की फीस होती है वो वाले आप दे सकते हो। Private Trials अभी आप बिल्कुल अवॉइड करो, क्योंकि गेम को आपको अभी इंप्रूव करना है। गेम आपका इंप्रूव हो गया, अकेडमी में आपने एक दो साल दे दिए तो आपको पूरा अपने आप नॉलेज आ जाएगा कि क्या करना है आपको ट्रायल्स में, आपको देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। कुछ ट्रायल्स होते हैं जो Private Trials भी अच्छे होते हैं, जो प्लेयर्स के लिए अच्छे होते हैं वो देने चाहिए, पर बहुत ज़्यादा इंडिया में फ्रॉड ट्रायल्स होते हैं जो पहले राउंड के बाद ही फिर दो हज़ार मांगते हैं, फिर दूसरे राउंड के बाद फिर दो हज़ार मांगते हैं। तो ऐसे ट्रायल्स आपको बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए, कुछ भी फ्यूचर नहीं है ऐसे Private Trials में। ये इंपॉर्टेंट बातें थी जो बिगनर्स अभी क्रिकेट शुरू कर रहे हैं, कर, अ, अपना Private Trials के बारे में, अ, नॉलेज लेना चाहते हैं, तो मैंने आपको पूरा बता दिया है। आप अभी प्रैक्टिस करो और बीसीसीआई के ट्राई करो, जो बीसीसीआई के ट्रायल होते हैं वो देने की ज़्यादा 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 से ज़्यादा ट्राई करो। और गाइस वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक करें, आपके लाइक से मोटिवेशन मिलता है। और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपका सपोर्ट चाहिए। अभी नया चैनल है, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, Cricket with vishal same account है। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.